हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मेरे किचन में आपका स्वागत है। मैं सोफिया। आज हम बनाएंगे Hyderabadi Chicken Majestic. तो यहाँ मैंने इसके लिए चिकन लिया है 250 ग्राम और इसको इस तरीके से लंबाई में इसकी स्ट्रिप काट रखी है। जो हम इसमें इसको मैरिनेट करेंगे सबसे पहले, तो इसमें हम डाल देंगे half teaspoon black pepper powder, half teaspoon ही डालेंगे रोस्टेड ज़ीरा पाउडर, हाफ टी स्पून नमक और इसमें 4 टेबल स्पून लिया है मैंने कॉर्नफ्लोर। अच्छे से क्लीन कर लेंगे बाउल को और 1 टीस्पून डाल देंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट। एक अंडा लिया है स्मॉल साइज़ का, इसको तोड़ के इसके अंदर डाल देंगे और इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको हम कवर कर देंगे और इसको 30 मिनट्स के लिए इसको रेस्ट पे रख देते हैं। 30 मिनट इसको हो गए हैं। अब हम इसे फ्राई करेंगे। बाकी जो हम इसके अंदर मसाले लेंगे, तो यहाँ मैंने हाफ टी स्पून ली है लाल मिर्ची पाउडर, 1 टीस्पून लिया है सोया सॉस, क्वार्टर टी स्पून ली है हल्दी, 1 टीस्पून लिया है धनिया पाउडर, 1 पिंच या 2 पिंच टेस्ट के अकॉर्डिंग हम इसमें डालेंगे नमक, 4 टेबल स्पून मैंने इसमें लिया है दही, 2 टेबल स्पून गार्लिक मैंने पूरा 1 बंच लिया है और इसको मैंने छील के इसको चॉप कर रखा है। 4 हरी मिर्चें हैं, इसको मैंने इस तरीके से स्प्लिट में काट रखा है। 10 से 12 हम इसके अंदर लेंगे कड़ी पत्ता और हरा धनिया। तो हम चिकन को फ्राई होने रख देते हैं। पहले ऑयल को हम मीडियम फ्लेम पर गरम करेंगे और इसको हम एक एक करके डालेंगे, आपस में चिपकनी नहीं चाहिए। ये अभी हमने 1 बैच डाल दिया है, ये 2 बैचेस में सिक कर आएगा। तो अगर जो चिपक जाए उसे आप अलग कर लीजिएगा और इसे हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। ये गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, इसे हम बाहर निकाल लेते हैं और इसी तरीके से दूसरी शिफ्ट भी फ्राई कर लेंगे। ये हमने फ्राई करके बाहर निकाल लिए हैं। उसी कढ़ाई में मैंने तेल कम कर दिया है, 2 टेबल स्पून ऑयल रहने दिया है। तो यहाँ पे इसमें हम डाल देंगे सबसे पहले लहसुन, हल्का सा फ्राई करेंगे इसको बस।
फिर डाल देंगे हरी मिर्ची और साथ ही में डाल देंगे कड़ी पत्ता। फ्राई करेंगे 1 मिनट के लिए। फ्लेम को यहाँ पे लो कर देंगे और इसमें मसाले डाल देंगे, हल्दी, मिर्च और धनिया। और यहाँ मैंने 2 पिंच सॉल्ट लिया है। 30 सेकेंड फ्राई करने के बाद हम इसके अंदर दही ऐड कर देंगे और यहाँ पे इसे हमें तेज़ी से मिक्स करना है जिससे दही फटे नहीं बिल्कुल भी। फ्लेम को एकदम लो रखना है। फ्राई करेंगे इसे ऑयल रिलीज़ होने तक। तेल अलग होने पर आ गया है। यहीं पे हम सोया सॉस ऐड कर देंगे इसके अंदर। बस थोड़ा सा और फ्राई करेंगे इसको। मसाला अच्छे से फ्राई हो गया है। यहीं पे हम चिकन ऐड कर देते हैं और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद बस इसमें हम हरा धनिया ऐड करेंगे। हाई फ्लेम पे 1 मिनट इसको फ्राई करेंगे। उसके बाद गैस ऑफ कर देंगे। इसको बाहर निकाल लेते हैं प्लेट में। ये Hyderabadi Chicken Majestic बनके रेडी है। आप इसे स्टार्टर में बनाएं और खाएं और इसे एंजॉय करें। मेरी रेसिपी आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। इजाज़त दीजिए। Good bye, have a good day.